बिग बॉस के घर में एक जोड़ी थी ishamalviya और Samarth की। जी हाँ, लेकिन बिग बॉस के घर से बाहर निकलने के बाद आ, हमें जो देखने को मिला वो ये था कि दोनों ने एक दूसरे को अनफॉलो कर दिया। वहीं Isha के फादर जब घर के अंदर आए थे तो वो बहुत खुश नहीं नज़र आ रहे थे Samarth से। उनको यही था कि भाई मेरी बेटी से दूर रहो, क्या कर रहे हो तुम, अपना गेम खेलो, अपनी इंडिविजुअल पर्सनालिटी दिखाओ। यहाँ तुम Isha को सपोर्ट करने के लिए तो आए नहीं हो, तुम अपने लिए आए हो, तो खुद के लिए आए हो तो खुद के लिए खेलो। Isha का फादर का सेम ऐसा ही था। तो वहीं Samarth को भी थोड़ा सा अजीब लग रहा था कि ये Isha के फादर ऐसा क्यों बिहेव कर रहे हैं। फिर Samarth समझने की भी ट्राई कर रहा था कि चलो वो बेटी के फादर है तो उनको नहीं अच्छा लग रहा होगा कि हम नेशनल टेलीविज़न पे एक दूसरे को किस वगैरह कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें। उसके बाद घर के बाहर दोनों आए, दोनों ने अनफॉलो कर दिया, फिर दोनों ने एक दूसरे को फॉलो भी कर लिया। तो फैंस को चलो थोड़ी राहत हुई। अब ऐसे में Samarth और Isha बिग बॉस के बाद स्पॉट नहीं किए गए हैं एक साथ फिनाले के बाद से। तो लोग भी जानना चाहते हैं कि भाई दोनों साथ में क्यों नहीं नज़र आ रहे हैं। हालाँकि इनके बीच में ऐसा कुछ है नहीं कि अलग हो गए, दोनों साथ में ही हैं। अब कल Samarth ने Isha और अपनी तस्वीर को शेयर किया है और लिखा है I miss you ishamalviya। तो कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि ishamalviya को Samarth अब मिस करने लग गए हैं और उनको याद आ रही है Isha की कि भाई हम साथ में कभी तो दिखें, कभी तो नज़र आए, कभी तो साथ में हम एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करें, जो कि बिग बॉस के बाद से पॉसिबल नहीं हो पाया है क्योंकि Isha अपने काम में बिजी है, Samarth अपने काम में बिजी है। हालाँकि Samarth अभी हैदराबाद भी पहुंचा हुआ था अरुण और तहलका के साथ, और वहाँ पे उन, उसने खूब धमाल मचाया। अब है Samarth के अंदर वो चिंटू जो है ना, वो बहुत मस्तीखोर बच्चा है जो चिंटू है, और वो हमें नज़र भी आता है। तो ऐसे में Samarth का फ़िलहाल ये है कि Isha I miss you. तो अब देखते हैं कि कब दोनों साथ में नज़र आते हैं Isha और Samarth, और कब हमें ये दोनों साथ में देखने को मिलेंगे। फ़िलहाल आप लिखिएगा आपको क्या कुछ है कहना, आपको Samarth और Isha दोनों साथ में कैसे लगते हैं ये ज़रूर लिखिएगा।